Lesson 17 from the book why they didn't teach me this in the school. 17वां financial lesson है, अपने पड़ोसी के खर्चों की बराबरी कभी ना करें। कुछ लोग अपने पड़ोसियों के हाई एक्सपेंस की बराबरी करते हैं या उनसे ज़्यादा खर्च करने की कोशिश करते हैं ताकि हम उनसे बड़े नजर आएं। आपको दूसरों को इम्प्रेस करने के लिए अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी फैमिली को खुश करने के जिम्मेदार हैं। यदि आपका पड़ोसी एक BMW car खरीद के ले आया तो ज़रूरी नहीं कि आप भी नई BMW car खरीदो। हो सकता है कि आपके पड़ोसी ने अपने एक्सपेंस की लिमिट के बाहर जाकर BMW car खरीदी हो या उसने अपने दूसरे पड़ोसी की देखा देखी में कार खरीदी हो। ऐसी सिचुएशन में आपका पड़ोसी प्रॉब्लम में फंसने वाला है और यदि आप बिना सोचे समझे उसको कॉपी करोगे तो आप भी प्रॉब्लम में फंसने वाले हो। आप ये याद रखें कि दुनिया में बहुत से लोग हैं जिनके पास आपसे ज़्यादा रिसोर्सेज हैं। आपको उनसे जलने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि अच्छा सोचने की ज़रूरत है। इसी तरह दुनिया में कई लोग होंगे जिनके पास आपसे कम रिसोर्स होंगे, तो हमेशा अपने ऊपर के लोगों को देख के टेंशन में न रहें। आपके पास अभी जितना है उतना बहुत से लोगों के पास नहीं होगा और बहुत से लोगों का ड्रीम होगा आपके लेवल तक पहुंचने का। तो आपके पास जो नहीं है उसका दुख छोड़ के आपके पास जो है उसमें खुश रहिए।